नवस्कार दोस्तों, One India में मैं व्रशांत आप सभी का स्वागत करता हूँ अपने आखरी तीन मैच जीत कर फैंस को जश्न मनाने का मौका जरूर दिया और साथ ही मजबूत वापसी का वादा भी किया अपने आखरी लीग मैच के बाद CSK कपतान महिंदर सिंग धुनी ने कई मुद्दों पर खुल कर बात की दुनी ने कहा यह हमारे लिए मुश्किल सफर था मुझे नहीं लगता कि हम अपनी पूरी छमता से खेले हमने टुनमेंट के अलग-अलग मौकों पर कई गलतियां की आखर के चार मैच दिखाते हैं कि हम खुद को इस टुनमेंट में कहा देखना चाहते थे अगर आप बहुत ज्यादा पिछड जाते हैं तो मुश्किल हो जाता है कि आप खुद को पुश अप करें और अच्छा पदरशन कर सकें यही हर किसी का युगदान देना चाहिए मुझे गर्व है जिस तरीके से युवा क्रिकेटर्स खेले चे या साथ मैच काफ़े मुश्किल थे आप ऐसे ड्रेसिंग रूम का हिस्सा नहीं होने चाहते जहां करिकेट का मज़ा नहीं लिया जा रहा हो उन्होंने कहा अप नए फॉर्मुला और थियोरी के साथ जाना चाहते हैं लेकिन अगर ड्रेसिंग रूम का माहौल अच्छा नहीं रहता है तो ये काफी मुश्किल हो जाता है काफी कुछ इस बात पर निर्भर करेगा कि BCCI आक्षन को लेकर क्या फैसला लेता है हमें अपने कोर ग्रूप में कुछ बदलाव करने होंगे और अगले 10 साल के बारे में सोचना होगा IPL के शुरुआत में हमने ऐसी टीम बनाए जिसने हमारे लिए अच्छा काम किया एक समय आता है जब आपको थोड़ा शिफ्ट तो होना पड़ता है और अगली जिनरेशन को जम्मेदारी सौपनी होती है यही हमारी पॉलिसी रहेगी कि हम मजबूत कोर ग्रूप तयार करें फैंस को मैसेज देते हुए धूली ने कहा हम मजबूती से बापसी करेंगे जिसके लिए हम जाने जाते हैं यह मुश्किल साल रहा इस ऐसा सीजन रहा जहां जायतर मौको पर टीम ने अच्छा प्रोडिशन तो किया यह आप कह सकते हैं कि मुंबई इंडियन्स ने शानदार खेल दिखाया और बाकी टीमें इस दौड में बने रहने के लिए जूज रही है तो ऐसा कहा जा सकता है कि आप जिस तरीके से देखते हैं इस सीजन में काफी कुछ पॉजिटिव रहा कुछ खिलाणियों को मैंने अपनी जर्सी दी सायद उन्हें लगा मैं रेटायर हो रहा हूँ आपको दाते हैं टॉस के दोरान ही दोनी ने ये खुल कर कह दिया था कि वो अगले सीजन भी जरूर खेलेंगे आपको दाते हैं पंजाब के खिलाब खेले गए मुकाबले में चन्नई ने ना सिर्फ गेंदबाजी से बलकी बल्लेबाजी में भी शानदार प्रोशन किया इस मुकाबले में पंजाब ने पहले बल्लेबाजी करते हुए कि अपको दो कि अपको दो खेले बल्लेबाजी करते हैं